हाई बच्चा लोग, वेलकम तो माई इंग्रिश क्लासेज, मैं हूँ सरेजित गुपता और मैं आप लोग को लास्ट वीडियो में पुराना से लेबस का फ्रिट्स वाला जो चैप्टर है, जो पहला स्टोरी जो है 22 जीतरे, वो पढ़ा रहा था, अल्रेडी उसका पार्ट मैंने रिलीस कर चुका हूँ, यहां पर आई बटन में देखिएगा, वहां पर मैं लिंक डाल दूँगा, इसके बाद हम लोग आज इस वीडियो में प्रिट्स का चैप्टर को जो है वो कंटिन्यू करेंगे, इस पार्ट टू अफ द वीडियो, पार्ट वन मैंने पहले भ इसलिए लाइक कर लीजिएगा, शेर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बटन आउन करके रखिएगा, ताकि मेरा कोई भी चैप्टर जब जाएगा, आप लोग को, एक्जाम के पहले आप लोग सिर्फ चुप चाप बैट के बुक खोल के देखते रहिएगा, और आप लोगो पूरा चैप्टर जो एक क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, मैं चैप्टर को इंग्लिश में एंड हिंदी में कनवर्ट करके, मैं आप लोगो सिखाने का कोशिश कर रहा हूँ, ब्रेकडाउन करके सम्झाने का कोशिश करूँगा, तर यह चैप्टर लॉटक हो जबदा, मैं फित्व जोएगा जचात है, ब्रेकडाई जब दोई है, उसको तो फिरीज के बारे माशान से याद आगे है, वो लोग चाहे पी रहे थे, बुंदी में, तब जोएगा जोएँ तरत देर के लिए को जब हो गया, तीकहा, शंकर अपना घरी देखा देखा कि सारे नाव बज रहा है इट वाइट डार्क आउटसाइड वाइट साइलेंट थी लोग ड्रायूर में बैठे हुए थे वहां पे एक ओयल लाम जल रहा था जस्ट इमेजन को ठीक है वही पुराना बड़ा बड़ा सीलिंग वाला ठीक है लंबा भुष्टीर से थोरा से कैसे कैसे स्केरी स्पूकी टाइप एक सेटिंग बन रहा है तो शंकर ने जोग उसे पूछा कि अरे वाट है वाट है दोल का क्या हिवा जोग जोग तो फिल दीपन थॉट इस अंसरे वाइट फेंट इस प्वेश्य केम सो लेट ता इट बाइट आ तो जब शांकर पूछा कि क्या हुआ डॉल का जोनतो कुछ देर के लिए चुप रहा वो शायद सोच रहा था लेकिन इतना ही ज्यादा टाइम लेके वो सोच रहा था वो चुप रहा शांकर को लगा कि परहापस याद नॉट हर्द उसको सायद सुनाई नहीं उसका सवाल फिर अचानक से जोनतो बोला कि मैं उसको बुंदी लेके आ है कहाँ तो शंकर भूल था कैसे कैसे करें दिस्ट्रोई हो गया जोनतो था से एक लंबा सांश्वरा करके we were sitting out on the lawn having tea I had kept the doll by my side on the grass I was not really old enough to have tea but I insisted and in the process the cup tilted and some of the hot tea fell on my pants I ran inside to change and came back to find that fridge has disappeared तो बुझा है कि हम लोग lawn में बैट के चाय पी रहे थे ठीक है फ्रिज मैंने बगल में रखा हुआ था I was not old enough to have tea लेकिन मैंने जिद किया कि हाँ मुझे चाय दो हर बच्चे ही करता है तो चाय पीने के वजवत उसके पैंट में थोड़ा चाय गिर गया वो अंदर जाके चेंज करने के लिए गया वापस जब चेंज करके वापस नहीं चाय देखा कि फ्रिज वहां पे नहीं था I looked around and found quite soon that a couple of stray dogs were having a nice tug of war with Fritz although he didn't actually come apart his face was battered beyond recognition and his clothes were torn in other words Fritz did not exist for me anymore he was dead तो जब वो नीचे आया तब वो देखा कि Fritz गाया बै तब जाके डूंडा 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 तब जाके देखा कि there were a couple of stray dogs तीके वो लोग Fritz को लेके they were having a nice tug of war मूमे वो डॉल को फशा के ऐसे करे खीचाता नहीं कर रहे पुरा ऐसे करके दो हिसा में तूट तो नहीं गया लेकिन उसका face तो पुरा बिगड़ गया था तीके पॉर जायन तो दूंडा डॉल was dead Fritz was dead तीक उसके लिए एक्जिस्टन नहीं करता था वो मर गया that's all and then gentle story intrigued me तो उसको interesting लग रा था है सही सरके वोट कुद I what could possibly happen after that I arranged his funeral that's all meaning I buried him under the day of the tree I had wanted to make a coffin Fritz was after all a European but I could find nothing not even a little box तो इन दी एन आप बैरी दिम जट लाक तो क्या होगा उसके बाद उसके लिए मैं तो एक funeral एंज कर दिया मतलब शंकर वो दै कि क्या मतलब funeral एंज कर दिया तो लेकि हम उसको तो देवदर्ट्री के नीच आप उसको दफना दिया तो लेकिन मुझे वैसे कोई बॉक्स नहीं मिला तो मैंने ऐसे ही खोद के उसको वहीं पर देवदर्ट्री के वहीं पर दफना दिया at last the mystery of the devadar tree was solved, finally jake, devadar tree का mystery वो solved we went to bed at around 10. our room was a large one and our beds had been neatly made not being used to doing a lot of walking i was feeling rather tired after the days activities, besides the bed was very comfortable आई फेल असली बेरी 10 मिनिट्स आफ्टर हीटिंग दी पिलो तो वो लोग 10 बज गये थे तब जाके वो लोग सो गए ठीड वो लोग सो गए बड़ा सा रूम था बिस्तर बिस्तर में पड़े और खॉत्तम तो बहुत ज्यादा टायट फील करें थे कि हमनों ट्रैवल करके पहले दिन एक जगा में गए तो दो फेर को खापी के रात को खापी के इमेड़िटल अम लोग सो जाते हैं तो आधी रात को एक आवाज आया जिसके वएए से शंकर जोए थोड़ा सा उड़िया जग गया उसके नीन टूड़िया वहाँ पे जोएन तो सीधा बैठा हुआ था उसके बगल में टेबल लांप जल रही थी ठीक है एंड टेबल लांप के रॉष्णी के वएए से उसका ज तो शंकर जोए नहीं तो ने उसको जवाब नहीं दिया वो उल्टा उसे सवाल पूछा लांकि शंकर डू थींक कि ये घर में छोटे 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 अनिमल जादा है क्या? लाइक चाट्स, माइस ये सब जादा है क्या यहां पे? I shouldn't be surprised if it does, why? Something walked over my chest, that's what woke me. Rats and माइस usually come through drains, but I've never known them to climb on the bed. तो शंकर बोलता है कि हाँ हो ही सकता है, क्यों? क्या बात है? तब जोहां तो बोलता है कि something walked on my chest, ठीक है? उसके वएसे मैं जग गया. तो शंकर बोलता है कि हाँ है, तो बातरून के drain range से तो आई सकता है, कोई बड़ा बात नहीं है. ठीक है? बट आप नहीं नहीं है, ठीक है? जोहां पास पे शफ्लिंग साउंड दे रहा था, तो बुलाग खी खिर्की के पास कोई आवास था, तो कोई बिली बिली होगी. जोहां तो बिली नहीं तीक है? जोहां पास बॉली नहीं थी. जयनतर वो बिल्ली का वास तो नहीं था है कुछ और ही था शंकर जाके फिर बोला कि तुमने क्या कुछ देखा जब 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 तुमने तो शंकर बोला कि हाँ इसका तो एक ही मतलब है कि जो भी चीज अंदर रूम में आया होगा वह भी भी है तो बोला कि हाँ अगर रूम का सब दर्वाजा बंद है तो अंदर जो चीज था हो तो अंदर ही रहेगा I rose quickly and searched under the bed behind our suitcases and everywhere else in the room. I could not find anything. The door to the bathroom was closed. I opened it and was about to start another search when johantar called out to me softly. Shankar तो वो उठा इदर उदर देखा बिस्तर के अंदर देखा लगे जोगे जटा कि suitcase को उटा किया है पूरा रूम चांगीन मारा बातुर में जाके देखा देखा कि वहाँ पे भी कुछ नहीं था वो फिर से एक दूसरा सच करने के अत्ता बचानक से जोयनतूस शंकर को बुला है शंकर इदर आँ I came back to the room जोयनतूस staring hard at the cover of his quilt upon seeing me he put a portion of it near the lamp and said look at this तो जोयनतू जो था वो बिसर पे बैड़ आबा तो वो शंकर को बुला है कि शंकर इदर आए एक बार तब वो उसके पास जाके देखा कि क्या है नहीं है ठीए तब जोयनतू नहीं क्या क्या जो ग्विल जो था जो चदर जो था उसके ऐसे करे खीच को उसको light में दिखा है यह देखो I bent over the cloth and saw tiny brown circular marks on it I said well these could have been made by a cat तू देखा वहाँ पे छोड़ जोड़ गोल गोल पॉक्मार्क्स टाइप का था ठीक है तो जो जोनतू तू उसको वो string shapes दिखा रहा था दाग दिखा रहा तो शंकर बोला कि आरे यह तो कोई बिली तो बनाई सकती आ रहाम से Shankar did not say anything यह sorry Yohantur did not say anything it was obviously that something had deeply disturbed him but it was 2.30 in the morning I simply had to get a little more sleep or I knew I would just keep feeling tired and we had plans of doing a lot of sightseeing that following day तो Yohantur ने कुछ नहीं बोला tear but he was extremely deeply disturbed रात की धाई बज रहे थे अगले दिन बहुत साथा साइचिंग करना गा अगर वो नहीं सोया तो ही वोड बहुत का प्रांस पुरा खराब हो जाएगा so after muttering a few soothing words such as don't worry I am here with you and who knows those marks may have been on your quilt already when you went to bed I switched off the light once more and lay down I had no doubt that Jant had only Jant had only had a bad dream all those memories of his childhood had upset him obviously and that was what had led to his dreaming of a cat walking on his chest तो शंकर जो उसको थोड़ा सा soothing words बोला थोड़ा सा उसको comfort करने का कोशिश क्या बोला कि अरे हो ही सकता है यहाँ पर कुछ नहीं है तुम चिंता क्यों कर रहे हो मैं हूना तुमारे साथ शायद जो चद्दर में जो दाग दिखा पहले सी हो सकता है हम लोग क्याने से पहले ही था शायद शंकर तो इतना confident था वो sure था कि जोईन तो कुझे ऐसे करके बार-बार उसके पास जो memories जो आ रहे थे उसके वज़े से वो थोड़ा सा टेंस्ट हो गया वो थोड़ा सा नर्वस हो गया या थोड़ा सा mentally affected हो गया जिसके वज़े से शायद वो ऐसे करके नाइट मेर देख रहा है तो शायद सोचा कि पहाप्स ऐसे भी हो सकता है कि वो कोई ड्रीम देख रहा था कि यह एक बिल्ली उसको पड़ से वॉक करके गई शायद इसके वाई से भी हो सकता है होता है कि नर्मली हम लोग सोचते है कि प्लेन से जा रहे प्लेन से गिरा चानक से लगता है कि वी आर आक्ट्वेली फॉलिंग लेकिन वी आर नार बैज्स वैसा टाइप का एक हो सकता है तो शंकर तो सो गया ठीक है और भी अगर कोई इसको बोला नहीं कुछ ठीक है लेकिन वो देख पा रहा था कि कि जॉयन तो रात बर सोया नहीं होगा ठीक से जॉयन तो ने भी शंकर को डिस्टरब किया नहीं ठीक है अगर कोई डिस्टरबिंस अगर हुआ भी तो उसको खुछ बोला भी नहीं कोई भी प्रब्लम होगा तो ओवियसली हम है एक कमेंट डाल दीजिए हम सवाल का जवाब दे देगा और अगर आप लोग को लगता है कि हाँ सरी अच्छा पढ़ा है तो एक बार लाइक बटन जब दबा दीजिए शेर कर लिजिए सब्सक्राइब कर लिजिए ठीक है क्यो झाल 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 झाल